My friend, today you will see the glory of our Lord
मेरे मित्रों, आज आप हमारे प्रभु की महिमा को देखेंगे
and the splendor of our God.
और हमारे परमेश्वर के ऐश्वर्य को।
God wants to reveal His glory.
परमेश्वर अपनी महिमा को प्रकट करना चाहते हैं।
The Bible says in John 2:11,
यूहन्ना 2:11 में बाइबल बताती है,
Jesus revealed His glory through miracles.
प्रभु यीशु मसीह ने चमत्कारों के द्वारा अपनी महिमा को प्रकट किया।
In John chapter 2,
यूहन्ना अध्याय 2 में
when the wine dried away
जब वो दाखरस जो था सूख गया
and there was no wine to feed the marriage guests,
और विवाह के लिए आए हुए जो भी मेहमान थे उनको देने के लिए दाखरस न रहा,
Jesus commanded the servants to take the water which were in the cleansing jars and go and serve it to the people.
यीशु मसीह ने सेवकों को आज्ञा दी कि वे उस पानी को जो कि धोने के पात्रों में रखे गए थे लेकर मेहमानों को बांटें।
And when those servants obeyed and took the cleansing waters to the people, the water turned into wine.
और जब सेवकों ने यीशु की बात मानी और उस पानी को जो धोने के लिए रखा गया था लेकर के बारातियों को और लोगों को दिया तो वो दाखरस में बदल गया।
Yes, Jesus revealed His glory through that miracle.
हाँ, उस चमत्कार के द्वारा यीशु ने अपनी महिमा को प्रकट किया।
Even today, your life, which is just water with nothing in your life, will turn into sweet wine, sweet blessings, and it will be turned by Jesus.
आज आपका जीवन भी जिसमें कुछ भी नहीं है, जो सूखा हुआ है, वो यीशु मसीह के द्वारा उस जल के कारण से मीठे दाखरस में बदल जाएगा।
How will that water turn into wine?
वो पानी जो है दाखरस में कैसे बदल जाएगा?
When you cleanse your heart, your body with the blood of Jesus Christ.
जब आप अपने हृदय को, अपने शरीर को यीशु के लहू से शुद्ध करेंगे।
When you ask Jesus to cleanse you,
जब आप यीशु से कहेंगे कि वो आपको साफ करे,
He will cleanse every sin out of your body and fill your body, your life, your spirit with the sweet wine of the Holy Spirit.
वो पवित्र आत्मा के उस मीठे दाखरस के साथ आपके शरीर को, आपकी आत्मा को धो देगा और आपको बिल्कुल पवित्र बना देगा
And your body will become the temple of the Holy Spirit.
और आपकी देह पवित्र आत्मा का मंदिर बन जाएगी।
And you will have the glory of God right in you.
और परमेश्वर की महिमा जो है वो आपके अंदर में ही होगी
And every lack will go away, but you'll be filled with sufficient and abundant blessings through the Holy Spirit.
और हर एक घटी आपके जीवन से जाती रहेगी, क्योंकि आप पवित्र आत्मा के द्वारा से हर एक घटी में तृप्त किए जाएंगे
And you will have the splendor of God.
और आप परमेश्वर के ऐश्वर्य को प्राप्त करेंगे।
The Bible says, the Lord does miracles without number.
Bible हमें बताती है वो असंख्य चमत्कार करता है
And He does things which no one can stop Him from doing.
और वो ऐसे कार्य करता है जिन्हें करने से कोई उसे रोक नहीं सकता।
No plans of the Lord shall be thwarted.
यहोवा की कोई भी योजना जो है सफल नहीं होती।
A person called me from another country just 2 weeks back.
2 सप्ताह पहले एक दूसरे देश से एक व्यक्ति ने मुझे फोन किया
He said, "Brother, out of the blue I am afflicted with cancer, third stage cancer.
और उसने कहा, भाई अचानक से ही मैं कैंसर से ग्रस्त हो गया हूं जो तीसरे स्टेज पर है
It has spread across my organs, even into my bones.
और वो मेरे अंगों में फैल चुका है, यहां तक कि मेरी हड्डियों में भी फैल चुका है।
Pray for me, brother."
मेरे लिए प्रार्थना करें भाई।
And I prayed with great compassion, beseeching the Lord's mercy for him over the telephone.
मैंने बड़े तरस के साथ फोन पर उनके लिए प्रार्थना की और परमेश्वर की दया को उनके लिए मैंने मांगा।
He called me early this morning.
आज की सुबह अचानक ही तड़के उन्होंने मुझे फोन किया
He said they did a procedure
और कहा कि उन्होंने एक प्रोसीजर उन पर किया
and went deep into his body with the latest scans in that country to check how far my body has been afflicted.
और बताया कि उन्होंने लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के साथ उनके शरीर के गहराई तक स्कैन किया कि वह रोग कहां तक फैला हुआ है।
And when the biopsy result came,
और जब बायोप्सी की रिपोर्ट आई,
it said no cancer.
उसने कहा कैंसर है ही नहीं।
When the bone scan result came, it said no cancer.
जब हड्डी के स्कैन की रिपोर्ट आई तो कहा उसमें कैंसर है ही नहीं।
And when the other scan results came, it said no cancer.
और जब दूसरे स्कैन रिपोर्ट आए उनने भी कहा कोई कैंसर नहीं है।
He said, "Brother, 2 weeks back, the other tests revealed that I have third stage cancer. But after the prayer, God's report came saying no cancer."
और उसने कहा कि भाई 2 सप्ताह पहले ही सारे रिपोर्ट ने कहा कि मुझे थर्ड स्टेज का कैंसर है, लेकिन परमेश्वर का रिपोर्ट आया और कहता है कोई कैंसर नहीं है।
That is the splendor of God.
यह है परमेश्वर की महिमा।
May God give you this grace to enjoy this miracle.
प्रभु आपको यह अनुग्रह दे कि आप भी ऐसे ही चमत्कार का आनंद लेने पाएं।
Father, heal everyone who has cancer,
पिताजी, हर एक को जिन्हें कैंसर है आप चंगाई प्रदान करें,
who has tumor,
जिनको ट्यूमर्स हैं,
who has fibroid,
जिनको फाइब्रॉइड्स हैं, जिनके सिस्ट्स हैं, जिनके कोई भी गांठ है,
who has cysts, who has growth. Let them dissolve and disappear now in Jesus' name.
वो इसी समय यीशु के नाम में घुल जाएं और गायब हो जाएं।
Let the lungs be healed.
फेफड़े चंगे हो जाएं,
Let the brains be healed.
दिमाग चंगा हो जाए,
Liver be healed.
Liver चंगे हो जाए,
Digestive organs be healed.
पाचन तंत्र चंगा हो जाए, गर्भाशय चंगा हो जाए।
Uterus be healed. Let them live in Jesus' name.
यीशु के नाम में वो जीवित रहे
Let there be no trace of the disease.
और कोई भी बीमारी का कोई अंश वहां न हो।
Father, lay your hands upon them and heal them, Lord.
पिताजी, उन पर अपने हाथ रखकर के उन्हें चंगा करें।
Thank you.
धन्यवाद यीशु के नाम में, आमीन।
In Jesus' name. Amen.